हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे arkade developers company limited के आईपीओ के बारे में, जो कि 16 सितंबर से 19 सितंबर के बीच में ओपन रहेगा। शाम पाँच बजे तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं इस आईपीओ के जीएमपी के बारे में, यानी आपको इसमें कितना listing gain देखने को मिल सकता है, इस कंपनी के business के बारे में, आईपीओ डिटेल्स, फाइनेंशियल और की परफॉर्मेंस इंडिकेटर के बारे में। एंड लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा इस आईपीओ में मेरा क्या डिसीजन रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों इस आईपीओ के जीएमपी के बारे में। आज की डेट में इस आईपीओ का ग्रे मार्केट में प्रीमियम चल रहा है एटी सिक्स रुपये पर शेयर, यानी एस्टिमेटेड listing gain 67% के आसपास में शो कर रहा है। यानी ये आईपीओ जीएमपी के अनुसार लिस्ट होता है तो इसमें आपको नौ हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास में प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। बट दोस्तों जीएमपी ऊपर नीचे होता रहता है तो कोई गारंटी नहीं है कि आईपीओ जीएमपी के अनुसार ही लिस्ट होगा। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। इस कंपनी के business के बारे में बात करें तो आर्केड डेवलपर्स मई उन्नीस सौ छियासी में शुरू हुई थी, तो ये काफ़ी पुरानी कंपनी है और ये एक रियल एस्टेट डेवलपर कंपनी है जो कि मुंबई और उसके आसपास के क्षेत्रों में हाई क्वालिटी रेजिडेंशियल और कॉमर्शियल प्रोजेक्ट्स का निर्माण करती है। कंपनी अपने प्रोजेक्ट्स को नए डिजाइन और नए टेक्नोलॉजी के अनुसार तैयार करती है एंड जो भी पुरानी बिल्डिंग्स है उनको भी नई टेक्नोलॉजी के अनुसार तैयार करती है। इस कंपनी के आईपीओ लाने के ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करें तो ये आईपीओ से जो पैसा इकट्ठा करेगी उन पैसों से जो भी इनके ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं उनके कंस्ट्रक्शन में यूज किया जाएगा एंड नए प्रोजेक्ट्स का निर्माण करने के लिए लैंड वगैरह में फंड किया जाएगा, बाकी जनरल कॉर्पोरेट पर्पज के लिए यूज किया जाएगा। इस कंपनी के फाइनेंशियल के बारे में बात करें तो कंपनी का टोटल मार्केट कैप तेईस सौ छिहत्तर करोड़ के आसपास में है। कंपनी के पास में एसेट्स की संख्या ठीक ठाक है और लगातार यहाँ पे इंक्रीज हो रही है। कंपनी के रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी का रेवेन्यू भी यहाँ पे लगातार इंक्रीज हो रहा है। 2023 का आप देखेंगे रेवेन्यू और 2024 का देखेंगे तो आपको यहाँ पे ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 2022 में 50 करोड़ था, 2023 में 50 करोड़ और 2024 में 122 करोड़ के आसपास में है। तो प्रॉफिट में आपको यहाँ पे ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रही है 2023 के मुकाबले में, जो कि एक कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा साइन देखने को मिल रहा है। कंपनी के पास में नेटवर्थ अच्छी है। टोटल बोरोइंग की बात की जाए तो 2024 में 69 करोड़ का कंपनी पे डेट है, जो कि यहाँ पे ज़्यादा नहीं है। इससे पहले 2023 में आप देखेंगे तो 149 करोड़ का डेट था, जो कि यहाँ पे कम होकर 69 हो चुका है। तो ये कंपनी ने डेट पे फोकस किया है, जो कि एक कंपनी के लिए बहुत ही अच्छी बात है। इस कंपनी का आर ओ ई 46% का है, आर ओ सी 47% और रिटर्न ऑन नेटवर्थ 46%। तो तीनों इंडिकेटर काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। जनरली 15% से ऊपर होते हैं तो ये अच्छे माने जाते हैं। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.21 का है, तो शानदार है, यानी इस कंपनी पे ज़्यादा लोन नहीं है। प्रॉफिट मार्जिन भी आप देखेंगे तो 20% के आसपास में देखने को मिल रहा है, तो कंपनी का यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन भी बहुत ही शानदार है। तो कुल मिला के कंपनी के फाइनेंशियल यहाँ पे बहुत ही अच्छे देखने को मिल रहे हैं। इस कंपनी के पी रेशियो के बारे में बात करें तो फिलहाल कंपनी का पी 16 के आसपास में है। आईपीओ लिस्ट होने के बाद में 19 का पी हो जाएगा। तो यहाँ पे कंपनी का पी भी सस्ता देखने को मिल रहा है। इसके कंपेरिजन में हम यहाँ पे अदर कंपनियों का पी चेक करेंगे इस सेक्टर की, तो आपको यहाँ पे काफ़ी है वो ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो ये कंपनी यहाँ पे सस्ते पी पे लिस्ट हो रही है, यानी कंपनी की वैल्यूएशन भी आपको यहाँ पे ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है। तो इस आईपीओ की डिटेल्स के बारे में बात करें तो ये आईपीओ 16 सितंबर से 19 सितंबर के बीच में ओपन रहेगा। 19 सितंबर शाम 5 बजे तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इस आईपीओ का प्राइस बैंड 121 से 128 रहेगा, तो इसमें कट ऑफ प्राइस 128 रहेगा। इसका जो टोटल इश्यू साइज है 410 करोड़ का है। इसमें पूरा का पूरा यहाँ पे फ्रेश इश्यू है जो कि डायरेक्टली कंपनी के पास में जाएगा। इस आईपीओ की अलॉटमेंट डेट 20 सितंबर है, तो आप 21 सितंबर को सुबह ही big share service private limited की वेबसाइट पे जाके अलॉटमेंट चेक कर सकते हैं। अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है 23 सितंबर को आपको अपना रिफंड है वो मिल जाएगा और 24 सितंबर को इसकी लिस्टिंग होगी। इस आईपीओ में लॉट साइज के बारे में बात करें तो एक लॉट में 110 शेयर मिलेंगे। रिटेल कैटेगरी में 14,080 रुपये आपको पेमेंट करना है। एचएनआई कैटेगरी में मिनिमम आप 15 लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और बिग एचएनआई में आप 72 लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं मिनिमम। इस आईपीओ के रिजर्वेशन कोटे की बात करें तो रिटेल कैटेगरी में 35% का कोटा रहेगा, क्यूआईबी के लिए 50% का कोटा रहेगा और एचएनआई कैटेगरी के लिए 15% का कोटा रहने वाला है। तो ये थी दोस्तों इस आईपीओ की पूरी डिटेल। अब बात करते हैं इसके फाइनल डिसीजन के बारे में। आपने देखा कंपनी की जीएमपी अच्छी है, अच्छी डिमांड आपको देखने को मिल रही है, कंपनी का बिजनेस अच्छा है और कंपनी के फाइनेंशियल बहुत ही अच्छे देखने को मिल रहे हैं। तो कंपनी लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा प्रॉफिट बना के दे सकती है और listing gain के हिसाब से भी अच्छी देखने को मिल रही है। मैं पर्सनली दोस्तों इस आईपीओ में listing gain के लिए अप्लाई करूंगा। आपकी क्या राय है वो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। कोई भी डिसीजन लेने से पहले आप खुद से स्टडी करें, एनालिसिस करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कांटेक्ट करें। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में। Thanks for watching this video.